जितनी होड़, जितना अंबार लगा दिया है हथियारों का, अब मैं आपको दो तीन चीजें बताता हूं जो भारत कर रहा है, बड़ी इंटरेस्टिंग चीजें हैं, ध्यान से सुनिएगा। Number one, India conducts another test in a bid to develop hypersonic weapons. Hypersonic weapons India develop कर रहा है और उसका नाम है hypersonic technology demonstrator vehicle, HSTDV। ये स्क्रैमजेट इंजन है। अब ये देखिए, यूएस, रशिया और चाइना के पास अब इंडिया खुद अपना डेवलप कर रहा है और माक फाइव तक जाएगा, यानी कि जो स्पीड है साउंड की उससे पांच गुना तेज। ये टेक्नोलॉजी ऑलरेडी रूस के पास है, चीन के पास है और अमेरिका के पास है। भारत भी डेवलप कर रहा है और बहुत जल्दी भारत के पास भी हाइपरसोनिक मिसाइल्स होंगी अपनी। और India ने इसको टेस्ट ऑलरेडी कर, कर रखा है फ्रॉम एपीजे अब्दुल कलाम आइलैंड, जो उड़ीसा की कोस्ट के थोड़ा सा आगे है। और ये बोला है कि ये जो टेस्ट है ना, ये जो इसके जो निष्कर्ष निकलेंगे टेस्ट के, ये जो टेस्ट से जो नतीजे निकलेंगे, ये प्लेटफॉर्म बनेगा फ्यूचर हाइपरसोनिक वेपन सिस्टम्स का भारत में। तो ये मुझे लगता है कि बहुत बड़ा एक भारत ने स्टेप लिया है, जो टेस्ट कर दिया भारत ने और दुनिया को बता दिया कि boss, India has also arrived on the big boys table, अब हम यहां पे आ चुके हैं। अच्छा, एक और डिफेंस पीएसयू जो है, public sector undertaking, Garden Reach Ship Builders and Engineers, GRSE बोलते हैं इनको, इन्होंने मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन करा है रॉल्स रॉयस के साथ। Rolls Royce solution, Rolls Royce तो it's it's originally a British company, but ये जर्मनी की बात चल रही है यहां पे। उनके साथ advance diesel engines you know बनाने की, टेक्नोलॉजी ट्रांसफर की और मैन्युफैक्चरिंग की इन्होंने एक एमओयू साइन कर दिया है। और uh, जो मैन्युफैक्चरिंग और स्पेयर्स और कंपोनेंट्स बनाते हैं उनके लिए बहुत एक बड़ा एक पुश होगा, एक बूस्ट होगा। और ये जो इंजन है ये अलग-अलग जगह इस्तेमाल होते हैं, यानी कि शिप्स में हमारे जो युद्धपोत हैं उनमें, even in commercial you know ships and vessels ये इस्तेमाल होते हैं। तो अब रॉल्स रॉयस के साथ ये भारत की कंपनी पार्टनर कर रही है। रॉल्स रॉयस, आप ये देखिएगा, रॉल्स रॉयस जो हवाई जहाज हैं उसमें भी रॉल्स रॉयस के इंजन लगते हैं और शिप्स में भी बड़े-बड़े रॉल्स रॉयस के इंजन लगते हैं। Rolls Royce is one of the top engine manufacturers of the world. या आपने रॉल्स रॉयस के कार के बारे में तो सुना ही होगा। Same company, different branch, same organisation, same mother company. These people build the best engine in the world. या आपके पता नहीं बोइंग, शोइंग, एयरबस में हर जगह इन्हीं के इंजन लगे रहते हैं रॉल्स रॉयस के। तो वो लोग अब India में इंजन मैन्युफैक्चरिंग करेंगे। गार्डन रीच एक इंडियन कंपनी है, पीएसयू है, उसके एमओयू के तहत ये मैन्युफैक्चरिंग होगी। इसके अलावा बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन का एक बहुत बड़ा एक बयान आया है, विक्टोरिया न्यूलैंड। ये थोड़ा सा ना मैं आपको विस्तार से बताना चाहता हूं। Under secretary of state for political affairs Victoria Nuland. Victoria Nuland ने यह कहा है कि ये ये जो लेडी है ये कहती है कि यार देखो ऐसा है, भारत में सोवियत जो इक्विपमेंट है, जो सोवियत वेपन सिस्टम्स है ना, वो भारत में ज्यादा हैं। हमें किसी तरीके से फैसिलिटेट करना पड़ेगा कि भारत के पास अमेरिकन वेपन्स हो जाएं। अब इसका मतलब क्या है? आप लोग कई लोग सोच रहे होंगे कि यार ऐसा थोड़ा ना है कि हम अमेरिका के ऐसी वेपन्स ले लेंगे, अमेरिका की तो आदत है अपने हथियार बेचने की, दुनिया में जंग हो और अपने उसके हथियार बिकें, ये भी सच है काफी हद तक। तो अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो आप गलत नहीं सोच रहे, ये बात झूठ नहीं, ये बात सच है। लेकिन इसके ना और पैरामीटर्स भी हैं दोस्तों, और वो जो बाकी पैरामीटर्स हैं वो मैं आपको समझाना चाहता हूं। बाकी पैरामीटर्स ऐसे हैं, देखिए बात यह है कि इंडिया एक बहुत ल्यूक्रेटिव मार्केट है, इसमें कोई शक नहीं है। India is a very very lucrative market, ठीक है, स्पेशली फॉर डिफेंस। बाकी सब चीजों के लिए भी है, लेकिन डिफेंस के लिए बहुत जबरदस्त इंडिया मार्केट है। अब ये लोग क्या कर रहे हैं अमेरिकन, जो रशियन इक्विपमेंट है ना, कुछ कुछ रशियन इक्विपमेंट वर्ल्ड क्लास है, राइट, कुछ कुछ रशियन इक्विपमेंट वर्ल्ड क्लास है, जैसे S four hundred. S four hundred is a world class you know missile shield, you know this system, a cover and umbrella, ये वर्ल्ड क्लास चीज है एस फोर हंड्रेड, इसमें कोई शक नहीं, और ये रशिया का है जो हमने लिया है। लेकिन बाकी जो रशियन चीजें हैं, those are not so good, इसमें से काफी इक्विपमेंट आउटडेटेड हो गया है हमारा, और ये भारत के लिए बड़ी परेशान करने वाली चीज है, क्योंकि चाइना जो है वो हर रोज अपने वेपन सिस्टम्स अपग्रेड कर रहा है। अब मैं आपको छोटी सी बात बताता हूं, एग्जांपल बात बताता हूं। रशिया का एक बहुत तगड़ा बैटल टैंक है जिसका नाम है T ninety, right. T ninety battle tanks हजारों दर हजारों की तादाद पे यूक्रेन के ऊपर छोड़ दिए। यूक्रेन को अमेरिका ने दे दिए जैवलिन, जैवलिन जो एंटी टैंक मिसाइल है वो दे दी। अच्छा, भारत में हम लोग नॉर्मली इन्फेंट्री जो ज्यादातर एंटी टैंक वेपन्स यूज करती है, मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री, हम लोग जैवलिन के जैसा यूज नहीं करते। हम लोग जनरली जो यूज करते हैं वो करते हैं 84 mm Carl Gustav. 84 mm Carl Gustav is not an intelligent system, it's a good system, it's a good system, but it's an intelligent system नहीं है वो इतना। और वो जब मैं ट्रेनिंग कर रहा था 1994-93 में, तब भी हमने चलाया था एकेडमी में, आज भी वही चला आ रहा है। तो हमारी एकेडमी की ट्रेनिंग 30 साल हो गए यार, 30 साल हो गए। तो मेरा ये कहने का मतलब है कि since we have almost 30 years पुराना सिस्टम है, और जो यूक्रेन की लड़ाई है रशिया के साथ, यूक्रेन ने तो जैवलिन चला चला के टी नाइंटी का भूत बना दिया। कैसे टी नाइंटी का भूत बना दिया मैं आपको बताता हूं। वो जो जैवलिन है, अब जैसे जो हमारा सिस्टम है ना, ये 84 एम एम कार्ल गुस्टाफ, ये जैसे ये लाइन ऑफ साइट फायर करता है, ये इवन जो हमारी एटीजीएम मिसाइल्स हैं, ठीक है, वो सीधा आप जाएंगे, वो ऐसे सीधा जाएंगे जैसे आपने देखा है। तो एटीजीएम तो वायर गाइडेड होती है और उसके पीछे तार लगा रहता है, वो जाता है। और बाकी जो हमारे जो कार्ल गुस्टाफ वाला सिस्टम है वो तो आप देखिए तो आप फायर करिए तो फिर वो सीधे जाके उसकी मिसाइल जो उसका राउंड होता है वो सीधे जाके लगता है।
ठीक है, अब जहाँ पे वो जाके लगता है, ज़ाहिर सी बात है, जहाँ पे फायरर देख पा रहा है वहीं पे मारेगा, और जहाँ पे फायरर देख पा रहा है वहाँ पे you know reactive armour भी है, आर्मर के अंदर भी एक्सप्लोजिव लगा रहता है कि जैसे हुआ है तो बाहर की ओर फटे और टैंक बच जाए। तो काफी चीजें होती हैं टी नाइनटी में टैंक को बचाने के लिए। लेकिन जो जैवलिन मिसाइल है, अमेरिकन मिसाइल, वो जाती है हवा में जाती है और ऊपर से मारती है। आप समझ रहे हैं मेरी बात? वो सीधे नहीं मारती, वो हवा में जाती है और ऊपर से मारती, ऊपर से गिरती है बिल्कुल। और टैंक का जो ऊपर वाला एरिया होता है वो इतना प्रोटेक्टेड नहीं रहता है। ये सिर्फ एक चीज बता रहा हूँ आपको, बाकी और दस कारण हैं, मैं सिर्फ एक चीज बता रहा हूँ जो आप आराम से समझ सकें। जैवलिन जाता है ऊपर से मारता है, सीधे नहीं मारता जैवलिन, ऊपर से आके गिरता है बिजली की तरह। तो हमारे काफी ऐसे सिस्टम्स हैं जो ऑब्सोलीट हैं, जो पुराने हो चुके हैं, राइट। और रूस अब क्योंकि यूक्रेन में फंसा हुआ है तो वहाँ से जो हथियार हमारे पास आने थे वो बहुत ज्यादा डिले हो गए, क्योंकि रूस को अपने हथियार ही पूरे नहीं पड़ रहे। अब इंडिया अपना वेपन्स और मैन्युफैक्चरिंग जो है बढ़ा रही है। जैसे कि ए के फोर्टी सेवन का हमने आपको बताया था कुछ समय पहले कि यहाँ पे अमेठी में शुरू हो रहा है ए के फोर्टी सेवन का प्लांट, मैन्युफैक्चरिंग शुरू हो चुकी है और भारतीय सेना में भी आना मार्च तक काफी हद तक आना शुरू हो जाएगा। लेकिन, लेकिन सबसे बड़ा चैलेंज क्या है? टीओटी, ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी सबसे बड़ा चैलेंज है। जब अमेरिकन आएँगे और हमारी, अगर वो कहते हैं कि ठीक है हम आपके साथ मैन्युफैक्चर करेंगे, जाहिर सी बात है हमारे पैसे के लिए कर रहे हैं, ऐसी कोई खास मोहब्बत और रिश्ता तो है नहीं भारत के साथ, लेकिन हम उनके पार्टनर्स हैं, स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स हैं, और अमेरिका कहता है कि सबसे बड़ा हमारा जो अलायंस है वो भारत के साथ है। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि अमेरिका आएगा, हम डायरेक्ट अमेरिका से कुछ नहीं खरीदेंगे, हम अमेरिका से बोलेंगे मेक इन इंडिया, जो कि मोदी जी का मूल मंत्र है मेक इन इंडिया, तो मेक इन इंडिया। अब वो ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी करते हैं कि नहीं करते, और किस भाव में हमें क्या सामान मिलता है, this is something that is very important. हमें किस रेट पे क्या सामान मिल रहा है। रशियन इक्विपमेंट हमने तब रशिया से लिया था जब हमारे पास पैसे वैसे नहीं होते थे, आज की तारीख में भारत के पास हैं पैसे। तो obviously India will try to buy the best in class equipment that the world has to offer. और एक बात मैं आपको बताऊँ, फ्रांस, अमेरिका और यूरोप, अ, मतलब जाहिर सी बात है Europe in the sense that some countries, not all of them, but some countries in Europe, like France, like England, America, these make the best weapon systems in the world. Germany है, Heckler and Koch is a German system, वो अमेरिका में भी उसकी फैक्ट्री, लेकिन इट्स जर्मन वेपन प्लेटफॉर्म यार। वो उनके you know pistols हैं, उनके मशीन गन्स हैं, उनकी सब मशीन गन्स हैं, and they make some of the finest finest weapon systems in the world यार, हेकलर एंड कोक।
जय हिंद दोस्तों। दोस्तों, शुक्रवार यानी 27 जनवरी 2023 को एक नया इतिहास लिखा गया है। दरअसल भारत ने शुक्रवार को स्वदेशी रूप से डिजाइन किए गए हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी डिमॉन्स्ट्रेटर व्हीकल का उड़ीसा के कलाम द्वीप से परीक्षण किया है। जी हां, दुश्मनों पर कहर बरसाने वाला ये मिसाइल ध्वनि की गति से पाँच गुना अधिक तेजी से उड़ने में कामयाब है।
इस तकनीक में एक स्क्रैमजेट इंजन का उपयोग किया गया है, जो इसे हाइपरसोनिक गति प्रदान करता है। ये खास तकनीक दुनिया में सिर्फ़ तीन देशों के पास ही उपलब्ध है। हाइपरसोनिक मिसाइल के सफल परीक्षण के बाद अब भारत सिर्फ़ अमेरिका, चीन और रूस से पीछे है। दोस्तों, बता दें कि हाइपरसोनिक हथियार दो तरह के होते हैं। एक होता है ग्लाइड व्हीकल्स और दूसरा क्रूज मिसाइल। फ़िलहाल दुनिया के ज़्यादातर देश, यहाँ तक कि भारत भी हाइपरसोनिक ग्लाइड पर ज़ोर दे रहा है। जानकार बताते हैं कि इसकी असल वजह ग्लाइड व्हीकल के पीछे मिसाइल लगाई जाती है। दोस्तों, आम भाषा में हाइपरसोनिक हथियार का मतलब होता है आवाज़ से भी पाँच गुना तेज स्पीड से चलने वाला हथियार, यानी जो हथियार हवा में 6115 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से उड़ सके, उसे हम हाइपरसोनिक हथियार कहेंगे। अगर ये हथियार समुद्र से कुछ ऊपर, यानी 1220 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से उड़ सके, उसे हम हाइपरसोनिक हथियार कहेंगे। हाइपरसोनिक हथियार की खासियत होती है कि ये कम ऊंचाई पर भी उड़ सकता है, आसानी से टारगेट का पीछा कर सकता है, भले ही टारगेट भाग रहा हो, यानी ये पीछा करके अपने निशाने को ध्वस्त कर देता है। तो दोस्तों, इस रिपोर्ट में फ़िलहाल इतना ही। आप हमारे साथ देखते रहिए इंडिया वेब न्यूज़।